हेलो गाइस कैसे है सब लोग दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि हर बार मैं आपके लिए कुछ ना कुछ एक नया लेकर आता हूँ ऐसे ही फ्रेंड्स आज लेकर आया हूँ मैं है इस टेक्ट जो के स्केमेटिक का एक नया टूल है जो के काफी दिनों से मार्केट में यह घुम रहा है बट इसके वारे में किसी ने अच्छी तरह से नॉलेज नहीं दी है इस वीडियो में मैंने पूरा बताया है और सबसे पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स पांच म यह जो डाइग्राम है इसके अंदर आपको मल्टी लेयर का एक बहुत अच्छा आप्शन आ चुका है जो कि ना तो बॉर्णियों के अंदर है ना तो प्रग्माफिक्स के अंदर है ना तो किसी और टूल के अंदर है आईफोन के अंदर आपको वूजिंग जी इसके अलावा bitmap इसके अंदर है很 Ander wed solution इसके अंदर है और सरकीट डाइग्रändern बहुत सारे अध में तूल बालों का नमबर दे दूँगा आप WhatsApp करके आप टूल, ये टूल कितने का आप प्राइस पूल सकते हैं, बहुत ही कम फिल, एक मोबाइल आप रीपेर करते हैं, फिर्ट बद उतना ही इसका चार्ज है, आप इसे मेहने बर के लिए ले सकते हैं, 6 मेने के लिए ले सकते हैं या 12 मेने के लिए भी आप ले सकते हैं अक्टिवेशन आपके उपर है जितने दिनों का आपको चाहिए उतना कराईए बॉर्नियों और दूसरे डाइग्रम 4-4,000 रुपे की डाइग्रम है 2-2,000 रुपे, बहुत महिंगे डाइग्रम मार्किट में घूम रहे हैं तो ये डाइग्रम को सपोर्ट करिए, इसको ले करके आप यूज करिए, इसके अंदर हर दिन बहुत सारे अपडेट ये लोग दाल रहे हैं ये वीडियो आप पुरा इंट तक देखिए, जरूर आपको पसंद आएगा वीडियो और अच्छा लगा, तो एक टेक्निशन भाई तक जरूर इस वीडियो को आप शेर करिए डिस्क्रिप्शन में नमबर दे दूँगा मैं, अगर आपको ये टूल चाहिए तो वाटसप करके डिटेल पूछे, कॉल मत करिए, वाटसप करिए, टूल का प्राइज आपको मिल जाएगा और ये मैं आपको, जैसे कि आज फ्रेंड्स हमारा फ्राइडे है, तो मैं हो सकता है नेक्स फ्राइडे के दिन आपको पांच जनों को मैं ये, या तो फिर संडे के दिन, संडे के नाइट में मैं आपको पांच जनों को ये टूल फ्री दे दूँगा जो भी नीचे ज्यादा से ज्यादा कमेंट करेंगे इस वीडियो को 5000 व्यूस तक अगर आप लिके जाएंगे तो जरूर मैं आपको 5 कैसे भी मैं आपको दूँगा चाहे वो वीडियो जाए या ना जाए पांच हजार व्यूव जरूर पांच बंदों को मैं पांच ये डाइग्राम के टूल में फ्री देने वाला हूं तो इस वीडियो को पूरा देखिए वीडियो अच्छा लगा जरूर बताइए कि है और क्या चेंजेस इसमें करना चाहिए और हमारे फोन फिक हदावबाद का नेक्स बैस 27 अक्टूबर से है और नेक्स बैस 27 नॉवंबर से है उसमें आप बुकिंग चल रहा है अगर आना है तो आसकते हैं आप एक प्रोफेशनल टेक्निशन बनने के लिए वीडियो अच करने के बाद यहां पे एक फोल्डर आ जाएगा इसका यह देख सकते हैं इसको राइट किलिक करके इसे रन करते हैं और इसे इंस्टॉल कर लेते हैं तो चलिए इंस्टॉल होने के बाद यहां देख सकते हैं कलेक्शन इंफॉरमेशन पहले लेगा तो यहां पे नेक्स करन है यह सारे चारो के चारो यहाँ पे फिल हो जाने चाहिए है आपको अंस्टाल करना है हाँ पे चारो हो जाने के बाद हम इसमें login ID password डालेंगे उसके बाद देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या diagram है bitmap है क्या है यह नएा tool आ चुका करने के बाद यहां पर टूल यहां पर चल चुका है और यह देख सकते हैं आपके पास पास पर यहां पर डालना है तो यहां पर मैं मेरा यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर पासपर डाल देते हैं यहां से रिजिस्टर आड़ी है मेरा तो मैं साइन इन करता हूं तो यहां पर यहां पर यह देख सकते हैं यह ऊपन चुका है सकरेक्ट क्रसरों कर देख सकते हैं यह सेट अ हवाई के मॉडल्स के लिए और भी काफी सारा इन्होंने यहां पे आईफोन का भी अपडेट दिया है हवाई का अपडेट दिया है realme का update दिया है reno का दिया है और इसमें multi layer जो होता है अभी तक किसी ने भी tool वाले ने ये नहीं दिया है android के उपर और ये e-stack वाले ने बहुत अच्छा काम किया है multi layer यहाँ पर आप देख सकते हैं 4 यहाँ पर taps है तो 4 ओं के अंदर कुन सा है देखते हैं इसमें realme 5 pro का इसमें latest model है तो इसका जैसे आप इसे open करेंगे अगर आपको इसमें देखना है network section तो यहाँ पर network part 1 और part 2 दो इन्होंने part डाले हैं wifi section touch हो गया sim हो गया यहाँ charging के लिए देखेंगते हैं तो charging का data open करते हैं यहाँ पर फ्रेंड्स यह इसका hardware solution है तो इसके अंदर आप देख सकते हैं जो line है इन्होंने use की है DMDP की supply battery ID battery thermal और VBAT और VBUS तो सबसे पहले फ्रेंड्स जो VBUS की हमारी 5 world होती है जो charger से नीचे से आकर के यहाँ पर आती है इस वाले connector में आप देख सकते हैं तो यहाँ पर इसका test point भी दिया गया है VBUS का दोस्तों यह बहुत अच्छा tool नया market में आ चुगा है stack यह देख सकते हैं यहाँ पर VBUS की line फिर यहाँ से होकर के यह तीन capacitor parallel में लगके हैं उसके बाद एक यहाँ पर diode लगकर हैं उसके बाद यहाँ पर OVPIC है यहाँ पर आपदेख सकते हैं मोस्थेट भी हो सकता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं repentяться hope यहばい से होते हुए एक capacitor से ऑट होकर के इस वाली IC में यहाँ पर एक capacitor के बाद यहाँ पर यहाँ यहाँ पर जा रही है और जैसे इन ओती है फ्रेंट्स यहां से आपको पता ही है इससे दो आटपुट निगलते हैं एक होता है हमारा वी पी एच जो के एक यहां से डायोट पैरलन में लगके एक कैपिशिटर उसके बाद यह वी पी एच कोयल के बाद यहां से यह लाइन बाहर निकल जाती है और यहां से 6 पिन का आमस्वेट है जैसा कि आप देख सकते हैं इसको वी पी बि बोलते हैं उसके बाद यहां से हो करके यह बैटरी कनेक्टर पे आएगी और इसका एक टेसट पॉंट भी होगा यहां पर जैक सकते हैं यह वी बैट के दोटीड्स यह हमारी VBAT की लाइन यह बैटरी थर्मल और बैटरी आइडी की लाइन अगर आप देखना चाह रहे हैं तो दोनों भी लाइन इसकी थर्मल और एडी लाइन यहां पे CPU में जा रही है और ये हमारा जो Realme 5 Pro का एंसेट है तो इसमें अगर आप बैटरी ID और बैटरी Thermal Line की अगर कोई भी इश्यू होगी तो आपको CPU तक ट्रैक चेक करनी होगी जैसा आप देख सकते हैं तो फ्रेंट ये बहुत ये अच्छा मुझे लगा इसकी किलियरिटी जो है बहुत अच्छी लगी बार्नियों के स्टेकर में इसमें देख सकते हैं PM670L लगकर है तो PM जो होगी इसकी 670 होगी जो पावर IC इसमें है PM670 जिसमें होगी फ्रेंट्स तो उसमें उसका बैटरी ID और थर्मल लाइन बिल्कुल भी नहीं होगा इसकी जो बैटरी ID थर्मल लाइन जो हो कि इसकी CPU में जाएगी तो इसके अलावा अगर और भी अगर आप देखना चाहते हैं इसमें अगर से हम आडियो सर्किट देखेंगे एक बार आडियो का डाड़ा खुल लेते हैं तो आडियो IC और रिंगर IC कौन सी है इसमें देखते हैं तो चलिए आडियो जो होती है इसकी बेसिकली PM670, 770 LE होती है यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लगके है जैसा कि आप देख सकते हैं इस स्पीकर पादेटिव और नेगेटिव यहाँ से तो यह TFA 9890 करके एक IC हो सकते हैं इसके सारा clock data और यह supply यहाँ पर आती है इसपीकर की तो यह रिंगर IC हो गई और इसकी audio IC जो है यह 670 जो कि अभी हमने देखा था इसका यहाँ पर PM670L है तो यही इसका audio IC है 670L जो कि यहाँ पर बड़े से boost coil यहाँ पर दिख रहें इसको उमपक कोईल बोलते हैं और HDR जो है इसमें 660 HDR लगके है यह देख सकते हैं 4G PA और यह 3G का PA antenna IC यह इसकी RF IC तो यह सारी चीज इसमें है और इसके अलावा अगर आप देखेंगे friends इसमें यह तो हो गया हमारा hardware solution चलिए अभी हम circuit खोलते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके में इतने सारे इन खोलते हैं और चेक करते हैं यह 505 ही खोल लेते हैं और चेक करते हैं इसमें जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉंपाइन में open होगा और इसमें जो देख सकते हैं आप यहाँ पर साइड में आपको सारे components और diagram की file मिलेगी और यहाँ पर मिल जाएगा आपको इसका PCB layout यहाँ से zoom करके देख सकते हैं हाला के friends जो यह diagram होते हैं सभी tools में अगर आप देखोगे तो same ही मिलेंगे ऐसा कुछ नहीं है बद हर tool वाले का अपना-पना एक तरीखा है काम करने का और लोगों तक solution देने का अपना-पना एक तरीखा होता है friends तो यह भी एक diagram का tool है इसमें जो मुझे अच्छा लगा friends यह multi-layer multi-layer मतलब कभी आपको CPU scratch करना पड़ सकता है या कभी आपको motherboard scratch करना पड़ सकता है तो यहाँ पर देख सकते हैं इतने सारे models इन्हों ने दिये हैं redmi के ओपो की बात करें और realmi की बात करें तो यह सारे latest models ही है realmi, reno 5, 3 वगारा तो यह वाला चीज अभी तक किसी ने नहीं किया है चलिए मैं reno 5 का एक बार diagram open कर देता हूँ यह देख सकते हैं इसमें क्या होता friends यहाँ पर आप ऊपर देखेंगे प्रेंगे PCB के जो 8 layers होते हैं सारे के सारे इन्हों ने यहाँ पर show किये हैं थोड़ा सा मैं zoom करके बताना चाहूंगा आपको के अभी देखिए friends जैसा के यहाँ से काफी सारे trackें बाहर जा रही हैं तो कभी आपको shield पतरा उतरा निकालने के time पर यहाँ से trackें मिस हो जाती हैं तो आप layer first में देखेंगे तो इस तरह की trackे हैं layer 2 में देखेंगे तो यह सारी trackे हैं यहाँ से track इदर जा रही है layer 3 में देखेंगे तो यहाँ से trackे हैं इसके नीचे से जा रही है layer 4, layer 5, layer 6, layer 7, layer 8 और 9, 10 जो होती है friends हमारी surface layer होती है जो कि उपर वाली layer होती है जहाँ पर य इसमें यह चीज बहुत अच्छी लगी कि जो भी ट्रैक आपको मिसिंग हो रही है तो आप यहां से अगर स्क्राइच कर रहे कभी ब्रेक हो गया है पत्रा होतार है आप देखिए पत्रे के निचे से एक ट्रैक जा रही है तो यहां से यहां तक आप जंपर लगा सकते हैं तो ऐसे ही फ्रेंड्स हर टूल की अपनी खासियत होती है तो इस टूल की भी खासियत है यहां पर देख सकते हैं सबका अपना अपना नंबर यहां कर लेते हैं तो ओपो 53 में देखते हैं friends देख सकते हैं इस तरह का कई कई बार हमारे पास बचे बोर्ट कराथे हैं जिसमें ये पत्रा निकाल रहे हो, यह यलो वाले जो होते है आपका शिल्ड पतरे का प्लेस होता है, तो यहाँ पर आप देख सकते है friends ये पतरा निकालने के टाम पे track員 break हो जाती है तो आप first layer, second layer, कोन से layer के नीचे आपको scratch करना है कहां तक scratch करना है, यह इससे पता चल जाता है आठ के आठ लेयर इन्होंने बता दिये फ्रेंट्स तो ये शायद ही मैं समझता हूं किसी और इसके अंदर आपको मिल जाएगा एक चीज बहुत अच्छी लगी फ्रेंट्स इसमें ये मुझे लेयर मल्टी लेयर का जो आप्शन दिया गया है तो ये नया इन्होंने निकाला है इस ट्रेक वालोंने तो हाला के बिट मैप तो यह है देखें इस तरह से यह कहां कहां लैर ट्रैक जा रही है बता देगा यह देख सकते हैं यहां पर इस की ट्रैक यहां जा रही है यह अगर यहां चेक करेंगे यहां पर चेक करेंगे तो आपको यह track यहां से जुड़के है, इस IT के साथ जुड़के है तो यह bitmap के अंदर होता है हलाके diagram तो है तो bitmap में friends इतने सारे इन्होंने option दिये है, one plus दिखे friends, one plus के iPhone के मैं one plus का बताना चारा था one plus का आपको bitmap में मिल जाएगा latest में यह iPhone के भी इन्होंने दिये है iPhone 13 Pro तक इन्होंने दिया यह देख सकते हैं, iPhone से लेके Android तक इन्होंने दिया है यह मुझे बहुत अच्छा लगा, जो layer का option अभी तक ZSW अगर आमें मिलता है लेकिन stack का यह खासियत है कि जो इन्होंने यह वाला काम किया है अभी तक किसी ने भी यह वाला काम नहीं किया है और अगर bitmap की बात करें तो bitmap में आप देखोगे OnePlus के जो bitmap मुझे यहाँ पे दिखें देख सकते हैं OnePlus में 9 तक OnePlus 9 तक इन्होंने दिया है 7, 7 Plus, 7 Pro यहाँ पे friends काफी बार क्या होता है बच्चे यहाँ पे इस तरह के ICों को उठाते हैं और track है break हो जाती है तो कौन सी track कहाँ पे जा रही है यह सारी चीज इसमें अपने को पता चल जाती है यह देख सकते हैं कौन सी line shot है तो कि इसके diagram नहीं होते हैं प्लस वगरा के तो यह आप bitmap का साहरा लेके आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं तो यह इसके अंदर फ्रेंट चार चीज है जैसे मैं बता दिया आपको फाइला है hardware solution दूसरा है circuit diagram और तीसरा है इसमें bitmap और चौता है multilayer हो सकता है future में और भी कुछ आए और इसमें ये लोग changes कर रहे है अगर आप लेना चाहे तो ले सकते हैं बहुत कम price है इसका डिस्प्ले पे नमबर दिया गया है WhatsApp करके आप इसका detail ले लीजिए कि इसका price कितने में आपको मिल जाएगा खाली बहुर्णियो लेने से कुछ नहीं होगा friends आपको सारे tools रखने होंगे इस तरह के क्योंकि कौन सा mobile कब आ जाए पता नहीं और सारी की सारी चीज़ आपको एक ही circuit diagram में नहीं मिलती है ये आपको पता ही होगा तो चलिए friends वीडियो अच्छा लगा जरूर लाइक करें शेर करें नीचे अपना प्यारा सा कमेंट जरूर दें और ये tool कैसा लगा आपको जरूर बताए thank you very much